हमारे साथ बात करने के लिए केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह जी हैं। सर, जिस तरीके से कल कन्हैया लाल की उदयपुर में हत्या हुई, इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगे?
क्या कहना चाहूंगा? यही कहना चाहूंगा, इसके लिए तुष्टिकरण की राजनीति देश को देश में माहौल खराब करने का सबसे बड़ा रोल अदा किया है और तुष्टिकरण राजनीति के कारण ही कन्हैया लाल की हत्या हुई है। अगर वो लड़का जब थ्रेट हुआ, जब केस हुआ, तब भी गहलोत की सरकार गहरी नींद में, तुष्टिकरण की गहरी नींद में सोया रहा। जब फिर वो चिल्लाया कि मेरे जान को सुरक्षा चाहिए, तो भी गहलोत की सरकार गहरी नींद में सोया रहा तुष्टिकरण की राजनीति में। जब वीडियो वायरल हुआ तो भी गहलोत की सरकार तुष्टिकरण की नींद में सोया रहा। और बेशर्मी का हद तब हो गया, हत्या होने के बाद कहता है कि मैंने तो तुरंत त्वरित कार्रवाई की। गहलोत सरकार अगर उसके केस होने के समय ही उसकी सुरक्षा की व्यवस्था करता, अपराधियों को पकड़ता वीडियो वायरल होने पर, तब ये आज दुर्दशा नहीं होती, ये हत्या नहीं होती, क्योंकि वो सरकार, गहलोत सरकार, वहां एक तरह से तुष्टिकरण की राजनीति में कैद हो गया है और जिसके कारण करौली से लेके यहां तक की घटना घटी। ये घटना नहीं है, ये हत्या महज नहीं है, ये एक तरह से आतंकवादी हमले के नए आईएसआई के तरीके हैं। और वो तरीका है ऐसा तरीका जो देश के प्रधानमंत्री को भी थ्रेट कर रहा है। और गहलोत सरकार कह रही है कि प्रधानमंत्री, गृह मंत्री अपील करें, आपसे अगर नहीं चल रहा है तो आप इस्तीफा कर देना।
पर उन्होंने ये भी कहा कि ये आपसी रंजिश का मामला था, पर लगातार वो कन्हैया लाल कह रहा था कि मुझे सिक्योरिटी दी जाए। उसके बाद अब जब कल गहलोत जी आए तो उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री संबोधित करें, कहें कि जिस तरीके से घटना हो रही।
मैंने तो कहा कि नहीं चल रहा है अगर आपसे सरकार तो आप इस्तीफा कर दें।
वही बात की जाए तो बीजेपी भी लगातार कह रही है कि जिस तरीके से वहाँ घटनाएं हो रही हैं, चाहे इससे पहले जो बाकी जो घटनाएं हुई हैं, राजस्थान में जो गृह अगर बात की जाए तो मुख्यमंत्री के पास गृह मंत्रालय है, कहीं ना कहीं उनके अंदर फेलियर है।
मैंने सारी बातें आपको कह दी कि टोटल ये हत, ये जो घटना घटी है ये गहलोत सरकार के कारण घटी है।
तो जो टोटल घटना घटी है कहीं ना कहीं राज्य सरकार की फेलियर है और लगातार जिस तरीके से कन्हैया कह रहे थे कि मुझे सिक्योरिटी दी जाए, उसके बाद इस तरह की घटना हुई। कैमरामैन केडी के साथ दीपक चौबे, news india, दिल्ली।